हार्दिक स्वागत है। कल ही आपने नोटिस में देख लिया होगा कि 14 सितंबर से आपके RRB NTPC ग्रेजुएट लेवल के फॉर्म जारी कर दिए जाएंगे, जबकि 21 सितंबर से आपके RRB NTPC अंडर ग्रेजुएट यानी ट्वेल्थ लेवल के फॉर्म जारी कर दिए जाएंगे। तो अब मुद्दा यह है कि अब हमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होगी जो हम पहले से तैयार कर लें, क्योंकि देखिए आप सभी जानते हैं कि हम कोई भी फॉर्म भरने जाते हैं तो कुछ डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट होती है और जिसकी ना होने की वजह से बहुत सारे बच्चों का फॉर्म भी भरा नहीं जाता। ऐसा आपने पिछले एएलपी के एग्जाम में भी देखा होगा, आपने टेक्नीशियन के एग्जाम में भी देखा था, जहां पर यह हो गया था कि सर हमें पता नहीं था, हमें ये वाला डॉक्यूमेंट भी चाहिए था और हम ये डॉक्यूमेंट बनवा नहीं पाए और हमारा फॉर्म फिल नहीं हो पाया। और इन डॉक्यूमेंट को संभाल कर भी रखना होता है, क्योंकि यही डॉक्यूमेंट आपके भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पर भी आपके बहुत काम आते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट देखिए, ना तो ना केवल हमें डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे, यहां पर कुछ और भी चीजें होती हैं, जैसे मेडिकल स्टैंडर्ड भी समझना होगा। बच्चों मेडिकल स्टैंडर्ड के ऊपर एक वीडियो मैं रिकॉर्ड कर चुका हूं जो आज शाम को चैनल पर अपलोड, एक सेकंड रुकिए, थोड़ा ब्लैक करेंगे स्क्रीन को, ज्यादा व्हाइट हो रहा है, एक सेकंड रुकिएगा, है ना, हाँ, अब दिख रहा होगा क्लियर, है ना। तो यहां पर आप देखेंगे मेडिकल स्टैंडर्ड भी मांगा जाता है, जैसे यहां पर मेडिकल स्टैंडर्ड बी टू है, किसी वैकेंसी में ए टू है, किसी वैकेंसी में मेडिकल स्टैंडर्ड सी टू है, किसी वैकेंसी में मेडिकल स्टैंडर्ड बी टू है, सी टू है, ए थ्री है, है ना। तो यहां पर ये समझना बहुत जरूरी भी हो जाता है कि सर ये मेडिकल स्टैंडर्ड ए टू क्या है, ए थ्री क्या है, बी टू क्या है, सी टू क्या है, बी वन मेडिकल स्टैंडर्ड आपने जेई की वैकेंसी में देखा होगा और ए वन मेडिकल स्टैंडर्ड आपने टेक्नीशियन की वैकेंसी में। तो इन सभी के ऊपर मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड किया बहुत अच्छे से, है ना, और अच्छे से उसमें समझाया है कि ये मेडिकल स्टैंडर्ड क्या होते हैं। आज शाम को छह बजे वो चैनल पर आ, अपलोड कर दी जाएगी। तो बच्चों आइए समझते हैं हमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होगी। लेकिन मैं एक बात जानना चाहूंगा आप लोगों से पहले, भाई तभी तो हम पता कर पाएंगे। अभी जो बच्चे हमारी क्लास में लाइव जुड़े हुए हैं, आप कौन से लेवल का फॉर्म भरेंगे? आप लेवल टू का फॉर्म भरेंगे या लेवल थ्री के लिए सोच रहे हैं, लेवल फोर, लेवल फाइव, लेवल सिक्स, कौन सी पोस्ट है आपकी, आपकी ड्रीम पोस्ट कौन सी है? Chief commercial cum ticket supervisor, station master, goods trade train manager, junior accounts assistant cum typist, senior clerk cum typist, ये आपकी ड्रीम पोस्ट है। या फिर commercial cum ticket clerk, account clerk cum typist, junior clerk cum typist या ट्रेन्स क्लर्क, इसमें से आप किस पोस्ट के लिए ये है कि सर मुझे ये पोस्ट निकालनी है। और जो बच्चे बाद में भी देख रहे हैं रिकॉर्डेड के फॉर्म में, वो इस वीडियो के नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा कि सर हमें इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है। लेकिन उससे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बहुत जरूरी इंफॉर्मेशन जिसके बारे में पिछले एक महीने से चर्चा चल रही थी कि बच्चों जब वैकेंसी आएगी उस, उस, उसी समय पर हम शुरू करेंगे मिशन एक हजार। आप सभी को याद होगा, और आज मैं मिशन एक हजार के बारे में सबसे पहले बताने जा रहा हूं, उसके बाद मैं वीडियो शुरू करूंगा। तो प्यारे साथियों, मालवीय क्लासेस आपके लिए शुरू कर रहा है मिशन एक हजार सिलेक्शन।
और ये मिशन 1000 मेरे दोस्तों श्योर सिलेक्शन बैच है। इसमें हम सिलेक्शन की 100% गारंटी के साथ आपका ये बैच शुरू कर रहे हैं। मेरे दोस्तों ये बैच हम 5 तारीख को, 5 सितंबर को इस बैच को स्टार्ट कर रहे हैं। 5 सितंबर को इस बैच को मेरे साथियों शुरू कर रहे हैं। इस मिशन 1000 के माध्यम से हम 1000 बच्चों का ही एडमिशन लेंगे। इसमें यह नहीं होगा कि कितनी भी भीड़ भर ली जाए, क्योंकि हमें उनका डाटा रखना है, उन बच्चों को पढ़ाना है, उन बच्चों को टाइम टू टाइम पीडीएफ देनी है, टाइम टू टाइम मॉक टेस्ट देने हैं, टाइम टू टाइम प्रैक्टिस करानी है। इस बैच में ऑफलाइन कोचिंग की तरह ही पढ़ाया जाएगा, जैसे हमने पिछले, हम ऑफलाइन कोचिंग में पिछले 5-6 सालों से पढ़ाते आ रहे हैं। लेकिन एक बात समझिएगा दोस्तों, यहां पर एक बात समझने की है, हम यूट्यूब या एप्लीकेशन की तरह नहीं पढ़ाएंगे कि कोर्स पूरा करा अब तुम अपने घर हम अपने घर, है ना। यहां पर यह सिस्टम नहीं होगा। यहां पर मेरे दोस्तों आप, आपको जैसे मान लीजिए मैथ स्टार्ट हुआ परसेंटेज, तो पहले मैं पूरा परसेंटेज पढ़ाऊंगा, उसके बाद परसेंटेज के जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन आए हैं वो आपको प्रैक्टिस करने के लिए दूंगा। जैसे साइंस वाले सर ने आपको पढ़ाया माइटोकॉन्ड्रिया, तो पहले वो टॉपिक वाइज माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ाएंगे, उसके बाद माइटोकॉन्ड्रिया के जितने भी क्वेश्चन एग्जाम में आज तक आए हैं वो सारे क्वेश्चन आपको पढ़ने को मिलेंगे। आपने हिस्ट्री में पढ़ा, आपने हर्यक वंश, तो हर्यक वंश डिटेल में पढ़ने के बाद दोस्तों आपको हर्यक वंश के सारे क्वेश्चन भी हम प्रोवाइड, यानी इस बैच में हम ना केवल पढ़ाएंगे, कंप्लीट समर्पण अपने बच्चों की तरफ करेंगे। अब ये आपके ऊपर है, आप कितनी मेहनत और कितनी ईमानदारी से बैच को पूरा करेंगे। देखिए पढ़ना आपको होगा, अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो फिर आप उसके खुद व्यक्तिगत जिम्मेदार हैं। आपने यूपी पुलिस की भर्ती में देख लिया होगा, आपने यूपी पुलिस में देखा होगा कि बच्चों, बच्चों ने तैयारी करी और अब सब बच्चे मैसेज करते हैं कि सर हमारी तैयारी में कमी रह गई, सर हमने मेहनत तो की लेकिन एग्जाम नहीं हो पाया। ठीक है, तो इस बार वो कमी आपकी नहीं होनी चाहिए, पहले से लग जाओ। बच्चे गलती ये करते हैं, फॉर्म भरने के बाद जब एग्जाम डेट आती है तब पढ़ना स्टार्ट करते हैं। एग्जाम डेट से पहले तो पढ़ना ही कोई स्टार्ट नहीं करना चाहता। अब भैया महीने दो महीने में तैयारी नहीं होती, आपका एग्जाम दिसंबर से पहले नहीं होगा, दिसंबर जनवरी तक जाएगा, तो आपके पास सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर 4 महीने हैं, 4 महीने में कंप्लीट तैयारी होगी। तो आइए बताते हैं क्या है कैसे है। तो ये है आपका RRB NTPC special mission 1000 batch, selection की 100% गारंटी का बैच दे रहा हूं इस बार। पहली बार मैं यूट्यूब पर खड़े होकर कह रहा हूं कि सिलेक्शन की 100% गारंटी, और वास्तव में सिलेक्शन दे लेंगे दोस्तों, इस बैच के माध्यम से सिलेक्शन दिलाएंगे आपको पूरी, क्योंकि हम एनटीपीसी को लगातार पढ़ाते आ रहे हैं। मैंने एनटीपीसी बंद ही नहीं किया था तब से, जब से पिछला एग्जाम हुआ था। पिछली बार पंद्रह पंद्रह हजार बच्चे लाइव पढ़ाए थे एनटीपीसी के एग्जाम में, और इस बार भी, क्योंकि इसमें हम कंप्लीट कोर्स कराएंगे, टॉपिक वाइज कराएंगे, पीडीएफ नोट्स देंगे, एक्सपर्ट फैकल्टी की टीम है, वही टीम है जिसने पिछली वाली वैकेंसी पढ़ाई थी, और आपको हर क्लास के लास्ट में 10 मिनट का डाउट सेशन मिलेगा। सारी क्लास बेसिक से स्टार्ट होगी। और सबसे मेन बात जो बतानी है वो ये है कि मंडे टू सैटरडे क्लास चलेगी और संडे में आपका एक बहुत शानदार सेशन होगा जिसमें हम हर हफ्ते की स्ट्रेटजी पे काम करेंगे कि हमने अब तक कितना पढ़ लिया है और हम कितने और बच्चों को इसमें और क्या पढ़ाने वाले हैं, कैसे पढ़ाने वाले हैं। तो इससे जुड़ने के लिए आपको डाउनलोड करना होगा मालवीय क्लासेस Official App, जहां पर मेरे दोस्तों आप मिशन 1000 से जुड़ जाएंगे। ठीक है, 5 तारीख से ये बैच स्टार्ट हो रहा है। अब बात आती है स्पेशल जो आपके डॉक्यूमेंट है उनकी, तो आइएगा। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट होती है टेंथ क्लास की मार्कशीट। आपके माइंड में आएगा सर मैं तो ट्वेल्थ का फॉर्म भरूंगा, सर मैं तो ट्वेल्थ, अंडर ग्रेजुएट ट्वेल्थ वाला फॉर्म भरूंगा, लेकिन देखिए जो टेंथ की मार्कशीट होती है बच्चों वो आपका सनद का काम करती है, यानी कि ट्वेल्थ की मार्कशीट से ही बच्चों, टेंथ की मार्कशीट से ही आपका नाम का वेरिफिकेशन ये लोग करते हैं, आपकी डेट ऑफ बर्थ का वेरिफिकेशन करते हैं, आपके मा-, माता जी का नाम, आपके पिताजी का नाम, भले ही आप कोई भी पहचान पत्र लगाइए लेकिन ये टेंथ की मार्कशीट को ही सही मानते हैं। हाँ, अगर आप ट्वेल्थ लेवल का फॉर्म भरेंगे तो आपको ट्वेल्थ की मार्कशीट और उसका सर्टिफिकेट चाहिए होगा। अगर आप ग्रेजुएशन का फॉर्म भरेंगे तो आपको ग्रेजुएशन वाला सर्टिफिकेट चाहिएगा। लेकिन यह ध्यान रखिएगा टेंथ का मार्कशीट आपके पास होना जरूरी है, खो गई है तो ढूंढ लीजिए, नहीं है तो बनवा लीजिए। उसके बाद आता है आपका जो एससी और एसटी कैंडिडेट हैं उनके पास एससी और एसटी कास्ट का सर्टिफिकेट होना जरूरी है। यह सर्टिफिकेट कितना भी पुराना हो कोई दिक्कत नहीं है। बच्चे कमेंट करते हैं सर मेरे पास 3 साल पुराना एससी का सर्टिफिकेट है, क्या वो चलेगा? जी हाँ दोस्तों, 3 साल पुराना हो चाहे 4 साल चाहे 10 साल, एससी कास्ट का सर्टिफिकेट चलेगा। लेकिन जो ओबीसी कैंडिडेट है, जो भी ओबीसी कैंडिडेट है उन्हें बता दूं 3 वर्ष के अंदर का आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए, 3 वर्ष के अंदर का आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए। पिछली बार 3 वर्ष मांगा था, किसी किसी वैकेंसी में कहते हैं कि 2 साल के अंदर का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। लेकिन अगर आपका 3 साल पुराना है तो नया बनवा लीजिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। एक बात और, जो ओबीसी कैंडिडेट है, देखिए ओबीसी में बहुत सारे सर्टिफिकेट आपके स्टेट लेवल के, राज्य लेवल के बन, बन जाते हैं, बहुत सारे बच्चों आपके नेशनल लेवल के बनते हैं। तो आपका जो सर्टिफिकेट है नेशनल यानी कि राष्ट्रीय लेवल का होना चाहिए, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आपका जो सर्टिफिकेट है वो राष्ट्रीय लेवल का होना चाहिए, नेशनल लेवल का होना चाहिए। देखो कमेंट में भी आ गया सर स्टेट लेवल का लगेगा, नहीं बाबू, जो वैकेंसी स्टेट राज्य सरकार की वैकेंसी होती है, जो वैकेंसी राज्य सरकार की होती है उसमें स्टेट लेवल का सर्टिफिकेट लगता है। लेकिन रेलवे की वैकेंसी राज्य सरकार की नहीं है, भारत सरकार की है, केंद्र सरकार की है। और जो केंद्र सरकार की वैकेंसी होगी बाबू, वहां पर ओबीसी का जो सर्टिफिकेट होगा वो भी सेंट्रल लेवल का होगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है मॉनेटरी सर्टिफिकेट। अब जो बच्चे सॉरी माइनॉरिटी यानी कि आपका अल्पसंख्यक सर्टिफिकेट, जो बच्चे अल्पसंख्यक हैं उनके लिए माइनॉरिटी आएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका आधार कार्ड, ठीक है। अपना आधार कार्ड देख लीजिए, बहुत सारे बच्चों के आधार कार्ड में नाम में बहुत दिक्कत है। नाम जैसे मान लो किसी का मोहम्मद वसीम है तो किसी में लिखा होगा एम वसीम, किसी में एम वसीम, किसी में एम डॉट वसीम, एम वसीम, किसी में एम डी वसीम। अब मान लो तुम्हारा आधार कार्ड में एम डॉट वसीम है और आपका पहचान, आपका मान लीजिए टेंथ की मार्कशीट में एम डी वसीम है, ऐसी गलती बहुत मिलती है, तो इन गलती को सुधार लीजिएगा, ये बहुत जरूरी है, ठीक है। किसी के पापा का नाम है भरत कुमार, भरत कुमार वर्मा, तो ट्वेल्थ की मार्कशीट में लिख दिया भरत कुमार वर्मा और आधार कार्ड में लिखा हुआ है भरत भरत वर्मा। तो यार इन चीजों को देख लीजिए अभी से ही कि आपके पिताजी का नाम या आपका नाम, माताजी का नाम, डेट ऑफ बर्थ, ये सब कुछ सही है या नहीं है। नेक्स्ट आता है इनकम सर्टिफिकेट। जो भी लोग ईडब्ल्यूएस से फॉर्म भरेंगे, ईडब्ल्यूएस ध्यान रखिएगा, जिन अगर कोई जर्नल में है और उसकी पारिवारिक आय एक साल की आठ लाख से कम है, अगर आपके घर में कोई सरकारी जॉब नहीं है तो आठ लाख से कम होगी ही, ठीक है। तो आप ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा। और वैसे भी ईडब्ल्यूएस को इतना फायदा मिल रहा है कि इनकी मेरिट तो ओबीसी से कम जा रही है। बच्चे कह रहे हैं सर इनकी मेरिट ओबीसी से कम क्यों जा रही है, समझ में नहीं आया, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट ही नहीं बनवा रहे, अवेयरनेस ही नहीं है, उन्हें पता ही नहीं है कि ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट बनवाने से हो क्या जाएगा, वो क्या प्राप्त कर सकते हैं ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट बनवाने से। बच्चों को ये नॉलेज ही नहीं है, इस वजह से बहुत सारे बच्चे ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट ही नहीं बनवा रहे हैं, उन्हें पता ही नहीं है, ठीक है। तो आपका अगर आप ईडब्ल्यूएस से हैं तो आप भैया सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा, इस बात का बहुत जरूरी ध्यान रखिएगा। अब बहुत सारे बच्चे ये भी कमेंट कर रहे हैं कि सर मुझे तो सर मुझे तो कंप्यूटर ही चलाना नहीं आता, मैं क्या टाइपिंग वाली जो पोस्ट होती है उसमें फॉर्म भर दूं? तो बेटा देखो, जितने भी पोस्ट हैं, पहले आपका सीबीटी वन होगा, सीबीटी कौन सा होगा, वन, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट वन होगा, फिर आपका सीबीटी टू होगा, फिर आपका सीबीटी टू होगा, उसके बाद जाकर आपका टाइपिंग टेस्ट होगा, जिसमें आपको बहुत मौका मिलेगा, बहुत मौका मिलेगा। हो सकता है इस बार, इस बार लेवल टू और थ्री जो आपकी ट्वेल्थ पास की पोस्ट होती है, ट्वेल्थ पास वाली जो नौकरी है लेवल टू और थ्री की, इस बार उम्मीद है कि एक ही सीबीटी हो, एक ही सीबीटी होने की उम्मीद है। भले ही एक ही सीबीटी होगा, लेकिन दूसरे वालों का जो, जो लेवल फोर, फाइव और सिक्स वाले हैं, इनके दो सीबीटी हंड्रेड परसेंट होंगे। तो इनका सीबीटी होने के बाद आपकी टाइपिंग होगी, यानी पेपर होने के लगभग छह सात महीने का, रेलवे इतना सुस्त है, आप टेंशन ना लो, कम से कम छह सात महीने सोच लो, तो आपको बहुत मौका मिलेगा, आपको बहुत समय मिलेगा आपको अपना टाइपिंग करने का, जिसमें ज्यादा पोस्ट हो वो भरना। ये मत सोचना मुझे टाइपिंग आती है नहीं आती, टाइपिंग बाद की बात है। मैं ये बात तुम्हारे माइंड में डालना चाहता हूं, समझ लेना। बहुत से बच्चे कमेंट करते हैं सर इसमें टाइपिंग है मैं ये तो नहीं भर पाऊंगा। अरे परेशान मत हो, टाइपिंग है तो क्या हुआ, टाइपिंग के लिए बहुत टाइम मिलेगा दोस्त।
अगर कौन कहता है अगर आपको तीन महीने भी मिले ना तो रोज तीन तीन चार चार घंटे करोगे ना, चार चार पांच, जैसे पांच पांच घंटे पढ़ते हो ऐसे पांच पांच घंटे टाइपिंग कर लेना, तीन महीने में स्पीड आ जाएगी, तीन महीने में आ जाएगी स्पीड। वो ठानना पड़ेगा ना, वो ठानना पड़ेगा बस। अगर आपने ठान लिया तो ठान लिया, फिर जीत क्या और हार क्या। आइएगा आगे बढ़ते हैं, आगे समझते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है फॉर्म भरना है। अब फॉर्म भरना है तो पढ़ाई तो करनी है। मिशन एक हजार से आप जुड़ गए मान लीजिए। अब बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जो कहीं और बैच ले चुके होंगे या पहले पिछले वाले बैच से जुड़े होंगे, पढ़े होंगे, पुराने स्टूडेंट होंगे। भाई यहां पर तो एज जनरल की तैंतीस साल तक है, तो बहुत सारे बच्चों ने तैयारी कर ली होगी। अब मुद्दा है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कैसे होंगे, आपका स्कोर कैसे हाई होगा, यह बहुत बड़ा मुद्दा होता है। इस मुद्दे को समझ लीजिए। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे जरूरी होता है आपका सिलेबस। जो भी सुन लीजिए बात ध्यान से, ऐसे एल में मजा नहीं आता मुझे, इस एल में मजा आता। सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपका सिलेबस पूरा होना। सिलेबस कैसे पूरा होना, टॉपिक वाइज सिलेबस पूरा होना। अब अगर सौ परसेंट बच्चे फॉर्म भरेंगे तो उसमें से साठ सत्तर परसेंट बच्चे ऐसे हैं जिनका सिलेबस पूरा हो चुका है। अब जिनका सिलेबस नहीं हुआ है वो बच्चे तो मिशन एक हजार से जुड़ जाएंगे और मिशन एक हजार के माध्यम से अपना भैया सिलेबस पूरा करेंगे और अपने सिलेक्शन की दिशा में कदम रखेंगे। लेकिन ऐसे बच्चे जिनका सिलेबस पूरा हो चुका है तो तीसरा स्टेप आता है तैयारी में। पहला स्टेप सिलेबस को पढ़ना, वो भी टॉपिक वाइज। अगला स्टेप होता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाना, ताकि आप देख पाए कि पहले कैसे पेपर आए थे। और अगला स्टेप होता है दोस्तों मॉक टेस्ट, यानी मॉडल पेपर लगाना। क्या लगाना? उसी एग्जाम के अकॉर्डिंग मॉडल पेपर लगाना। अब हम शुरू करेंगे आपके लिए तीस दिन में जितने भी पीवाईक्यू हैं वो सारे प्रीवियस ईयर समाप्त करना। तीस दिन में हम सारे पीवाईक्यू समाप्त करने वाले हैं। और ये जो पीवाईक्यू है ये यूट्यूब पर फ्री होंगे, क्योंकि यूट्यूब पर ये फ्री होंगे। अब इनका टाइमिंग नोट कर लीजिए, शाम सात बजे से, शाम सात बजे से आपको मिलेंगे reasoning के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। क्या मिलेंगे आपको? reasoning के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। दोस्तों रात को आठ बजे, चैनल को Subscribe करना है खाली, रात को आठ बजे मिलेंगे आपको मैथ्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। रात को नौ बजे बाबू, रात को नौ बजे मिलेंगे आपको जीके, जीके जीएस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। रात को दस बजे बाबू, रात को दस बजे मिलेंगे आपको साइंस के, किसके? साइंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो ये चार क्लास हम आपको दे रहे हैं, ये चार क्लास हम आपको देंगे जिसके माध्यम से सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको कराएंगे, और वो भी डिटेल्स में।
वो भी डिटेल्स में। सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिटेल में पढ़ाएँगे, मैथ्स के भी, reasoning के भी, जीएस के भी और साइंस के भी। तो करना क्या है आपको, इससे जुड़ने के लिए चैनल को Subscribe करना है और पढ़ते रहना। जो बच्चे पढ़ चुके हैं और जो बच्चे नए हैं, जिन्हें अभी सारे सिलेबस को दोबारा से पढ़ना है, जिन्हें जो नए हैं, जिन्हें तो उन्हें मालवीय क्लास ऐप, ये ऐप है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट में, यहां से आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए, अपना नाम डालिए, मोबाइल नंबर डालिए, रजिस्ट्रेशन कीजिए और आप पेड कोर्स में जाइए। बहुत पेड कोर्स में जाएंगे, सबसे ऊपर मिलेगा मिशन 1000। मिशन 1000 की फीस 999 है, आप सभी जानते हैं, लेकिन पहले 500 बच्चों के लिए इस पे 50% का ऑफ रखा गया है। ये सिर्फ आपके लिए है। पूरे यूट्यूब पर आप चले जाना, चार सौ निन्यानवे रुपए में आपको ऐसा बैच नहीं मिलेगा। इसमें हम दे रहे हैं 2 साल की वैलिडिटी, 2 ईयर की वैलिडिटी है, ये बात ध्यान रखिएगा, 2 ईयर, 2 साल की वैलिडिटी है इस मिशन 1000 की। आप इससे पढ़ेंगे, सिलेक्शन लेंगे और उसके बाद आपको लगता है सर सीजीएल का बैच ये फ्री मिलेगा। अभी ग्रुप डी की वैकेंसी आएगी, आप उसकी तैयारी तो करेंगे ही, ग्रुप डी का बैच फ्री मिलेगा। एसएससी जीडी का बैच आप एक बैच लेने के बाद लाइफ टाइम आपको दूसरा बैच नहीं लेना भाई, 2 साल की वैलिडिटी आपको 2 से 3 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल कितना पढ़ोगे भाई, जब तक पढ़ोगे मालवीय क्लासेस आपको पढ़ाएगा। ये बात ध्यान रखिएगा, ये बात ध्यान रखिएगा। तो मालवीय क्लासेस ऐप डाउनलोड करना है, बाय now पे क्लिक करना है, पेमेंट हो जाएगा। 5 तारीख से बैच स्टार्ट है। पहले 500 बच्चों के लिए फीस चार सौ निन्यानवे रुपए पहले बता रहा हूं। अब आप खुद सोच लीजिए, सर फीस कम कर दीजिए। बाबू 999 से 499 की है, इससे कम तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। आप समझिए, मुझे भी सभी टीचर्स को सैलरी देनी होगी। आप देखिए, आप बताइए, आप भी जॉब करना चाहते हैं ताकि आपका घर सफल हो। जो टीचर्स हमारे यहाँ पढ़ा रहे हैं उनका भी तो यही होगा ना कि उन्हें भी कुछ सैलरी मिले, अपना घर का परिवार का खर्च चला सके। इसी ये बात समझिएगा। और हमने बहुत कम फीस रखी है क्योंकि हम वो, वो देखो, आपने बहुत सारे चैनल देखे होंगे, जो मैं किसी बुराई कभी नहीं किया ना कभी करना चाहूंगा। मैं एक बात कहना चाहूंगा कि बाबू 499 में आपको 6 महीने या 1 साल की वैलिडिटी मिलेगी, किसी और जगह हम 2 साल की दे रहे हैं। किसी और जगह एक बैच लोगे, एक पढ़ोगे, अगले साल दूसरा बैच। जैसे आपने कहीं यूपी पुलिस का बैच लिया होगा, अब जीडी की वैकेंसी आई है, जीडी का बैच अब खरीदोगे आप वहां पे। हमारे यहाँ एक बैच लेने के बाद दूसरा बैच फ्री मिलता है। राज कह रहे सर निन्यानवे रुपए कर दीजिए। बाबू सॉरी, मैं माफी चाहूंगा आपसे। देखिए, करने का एक मकसद है कि मुझे सफलता पानी है, और ना करने के ना हजार बहाने होते हैं, वो आप बहाना ढूंढ रहे हो, आप ढूंढ लीजिए, ठीक है। तो बच्चों नमस्कार, आपके पास आज आजकल का 2 दिन का टाइम है, लेकिन उम्मीद है आज सीट पू-, 500 बच्चे आज हो जाएंगे। शुरुआत के 500 बच्चों के लिए फीस 499, ये बात ध्यान रखिएगा। अगर आपको पढ़ना है तो ले लीजिए। विवेक कह रहे हैं सर तीन सौ उनचास कर दीजिए। बाबू आप सभी जानते हैं कि मैंने हमेशा आपके लिए सोचा है, अगर पॉसिबल होता दोस्त विवेक मैं कर देता, ऐसी कोई बात नहीं है। प्लीज इतना समझिएगा, मेरी तरफ से इतना समझिएगा। आप अपने कमल सर को इतना तो मानते होंगे, ठीक है, thank you so much. अब मेरी मैथ की क्लास का टाइम हो रहा है बाबू, सारे बच्चे मैथ की क्लास में आ जाओ, है ना। अब मैथ की क्लास चलने वाली है, सारे बच्चे मैथ की क्लास में आ जाओ। याद रखो सुबह 8 बजे आरपीएफ की मैथ क्लास होती है, रात को 8 बजे एनटीपीसी, दो क्लास लेता हूं डेली, यूट्यूब पर फ्री पढ़ाता हूं। भाई आप भी सोचो ना सर हजार ही बच्चे तो लूंगा ना, इसमें सारे बच्चे कहां पढ़ेंगे, तो यूट्यूब है ना आपके लिए। अगर किसी को लगता है सर पैसे नहीं है ये है, तो यूट्यूब पे आइए पढ़िए। चलिए नमस्कार, आइए मैथ पढ़ते हैं हम लोग, है ना, मैथ में आ जाइए सारे बच्चे। आइए बस एक मिनट में शुरू करता हूं, एक मिनट में, है ना। अरे रिजल्ट लगा, रिजल्ट ठीक है।